व्किटा, ही फ्रेंड्स मैं अझा आपको बताने जा रहा हूं णोगे डेल्टा चार्ग चार्ग बाय्ट पावर में केलिब्रेशन की हाँ कि मैं आपको बताता हूं के क्या फाइन है अगर कैलिब्रेशन साइड का खराब बैटरि बैंक होता है तो उससे आपका बैकपक मदी आसकता है और बैटरी भी हो सकता है अगर ज्यादा बॉल्ट आ तो इसलिए हमें कैलिब्रेशन देखना बहुत जरूरी होता है ज्यादा नहीं तो एक हपते में एक बार साइट पर जैसे जाते हो तो इसका कैलिब्रेशन चेक करो तो आपका बैकप प्रो पर आएगा और ना ही कोई सेल खराब होगा और अगर कैलिब्रेशन आप चेक नहीं करेंगे तो या तो चार्जिंग नहीं मिलेगी बैटरी बैक को या चार्जिंग जादा मिलेगी तो खराब हो सकता है और कम मिलेगी तो भी खराब हो सकता है तो इसलिए हमें कैलिब्रेशन करना इसलिए जरूरी रहत है ठीक है मैं आपको बताता हू आई आगे आगे कि देखिए यह हमारे जो डिस्पेले पर वोल्टे जा रहे हैं यह 54 पोइंट sww मुआ रहे हैं आईए हम मैं आपको बैट्री पे दिखाता हूँ कि कितने impression आ रहे हैं हमारे camera recommendation पढूमा करिंद है यानी कि हमारे बैटरी बैंक पर वोल्टेज ज़्यादा आ रहे हैं इसकी वज़े से हमारे जो सेल है जो बैटरी बैंक है वो खराब हो सकता है आईए हम कैलिब्रेशन करते हैं बताता हूं कैसे करते हैं कैलिब्रेशन इसमें 56.3 है और यहां पर जो है 54.64 आईए मैं बताता हूं कैसे करते हैं कैलिब्रेशन इंटर करते हैं पहले स्टेटस आ गया नीचे अलारा में लोग आए और कंट्रोल है और नेट कॉन्फिग हैं और यह कॉन्फिग्रेशन है कॉन्फिग्रेशन में एंटर करना है एंटर के बाद में यह यूएस वाईएस कैलिब्रेशन है इसको एंटर करना है यह देखिए उपर 56.35 है नीचे 54.61 है इसलिए हम इसको कैलिब्रेशन कर देंगे जितने हमारे बैटरी बैंक पे हो रहे है इसकी वैलू आ रही है 14.55 और हमारे बैटरी बैंक पे 56.3 तो हम इसको 56.3 कर देंगे यह देखिए आपका कैलिब्रेशन हो गया है और आप वोल्टेज नीचे आ जाएंगे इसकी यह देखिए अब 54.72 है अब हम बैटरी बैंक पे चेक करते हैं कितने होगा है हमारे बैटरी बैंक पे आईए मैं बैटरी बैंक के वोल्टेज दिखाता हूँ आपको सही नहीं लगा यह देखिए अब हमारे जो बैटरी बैंक पे वोल्टेज है 54.7 54.7 आ रहे हैं यह देखिए 6 और हमारे पावर प्लांट में है 54.63 ऐसे कैलिब्रेशन करते हैं तो अपना बैटरी बैंक सेफ राएगा और बैक अप ज्यादा आएगा ठीक है फ्रेंड्स ओके